हेलो बच्चों, टॉपिक फॉर द डे, आज का टॉपिक है Price Determination वाला chapter, the last, uh, chapter, the last unit का लास्ट चैप्टर ऑफ माइक्रो economics. इस चैप्टर को पढ़ना अगर है तो जैसे हमने बहुत बार ट्रिक से, बहुत बार कुछ ऐसे सॉल्यूशंस के साथ पढ़ा कि तुम्हें चीजें सॉर्टेड और इजी हो जाए, इस चैप्टर को पढ़ने के भी सिंपल सा मैंने एक तरीका निकाला है। इसमें कितने ग्राफ बनेंगे, इट्स मोर ग्राफिकल गेम वाला चैप्टर है, uh, मैं इसको गेमिंग चैप्टर बोलता हूँ। सो इस चैप्टर को तुम चार पार्ट में डिवाइड कर लो। चार पार्ट मतलब जो ग्राफ बनते हैं वो चार अलग-अलग जोन में, चार अलग-अलग पार्ट में डिवाइडेड है। जैसे तुम्हें अगर ग्राफ बनाने हो, Price Determination क्या होता है, जहां पे डिमांड और सप्लाई मीट करता है, that is the point of determination of prices in the economy. हम पढ़ेंगे वो चीज। और ये चार पॉइंट्स तुम्हें बस याद रखने हैं। ये पॉइंट पूरे चैप्टर का बेस है, पूरे चैप्टर का जिस्ट है, पूरे चैप्टर की जान है। जैसे जब सिर्फ डिमांड या सप्लाई चेंज होता है, याद रखना ये चीज, uh, both demand and supply changes in the given set proportion, both demand and supply changes in different proportion, proportion is not given, and last is special cases. समझते हैं कि करके फिर वापस इस चीज पे आएंगे। Price Determination होता क्या है पहले ये समझ लेते हैं। सो देखो, Price Determination, हम जब Price Determination को समझते हैं तो सबसे पहले याद रखना प्राइस कहां पे डिटरमाइन होता है। So price is simply determined, अच्छा डिटरमाइंड नॉट डिसाइडेड, डिसाइड करता है सोशलिस्ट वर्ल्ड, डिसाइड करता है वहां पे जहां पे गवर्नमेंट सब कुछ चलाता है। जब हम बात करते हैं कैपिटलिस्ट वर्ल्ड की, फ्री मार्केट इकोनॉमी, जिसका सबसे अच्छा एग्जाम्पल अब तो पूरी दुनिया ही बची है, ऑलमोस्ट, ऑलमोस्ट सारी कंट्रीज इंक्लूडिंग आवर कंट्री, हमारी कंट्री में भी अगर तीन सेक्शन, तीन एरियाज छोड़ दिए जाएं, तीन sectors, first is railway, second is defence, third is atomic. So हमारा देश भी काफी हद तक अब, अ, कैपिटलिस्ट वर्ल्ड या फ्री मार्केट जोन में आ गया। सो इन फ्री मार्केट जोन जो प्राइस का डिटर्मिनेशन होता है वो कैसे होगा, जहां पे demand of the market is equal to supply of the market. So this is the area of price determination. So price यहां पे डिटरमाइन हो जाती है, यहाँ पे डिमांड और सप्लाई दोनों एक दूसरे से मिलते हैं। अब जब हम बोलते हैं कि दिस इज इक्विलिब्रियम लेवल, तो इसका ये मतलब हुआ कि ऊपर और नीचे इक्विलिब्रियम नहीं है। तो हम कैसे बताएंगे कि इक्विलिब्रियम यहीं पे क्यों है? बस तुम्हें इतना बताना है कि यहाँ पे इक्विलिब्रियम नहीं है और यहाँ पे इक्विलिब्रियम नहीं। क्यों यहाँ पे नहीं है? तो वही बचा फिर एक ही पॉइंट बीच में। यहाँ पे इसलिए नहीं क्योंकि यहाँ पे एक्सेस सप्लाई है, यहाँ पे supply is more than demand और नीचे demand is more than supply है। तो जहां पे एक्सेस सप्लाई या एक्सेस डिमांड का जोन होगा वहां पे Price Determination इक्विलिब्रियम नहीं हो सकता। कैसे? सोचो, जहां पे सप्लाई ज्यादा है, पहले ऊपर वाला पॉइंट ले लेते हैं, जहां पे सप्लाई ज्यादा है। अब सप्लाई ज्यादा होगी डिमांड से तो क्या होगा, जस्ट इमेजिन, ये पूरा चैप्टर इमेजिनेशन पे भी काम करोगे तो बनेगा, बहुत अच्छे से बनेगा। सोचो in zone an area where supply is more than demand, supply ज्यादा है डिमांड कम है, तो प्राइस टेंड्स टू फॉल। बहुत सारी सप्लाई मार्केट में, लोग डिमांड ही नहीं कर रहे हैं, तो प्राइस कम होना शुरू होगी। कब तक कम होगी? जब तक डिमांड इक्वल्स टू सप्लाई पे ना आ जाए। नेक्स्ट, अगर डिमांड ज्यादा है सप्लाई से तो सोचो मार्केट में बहुत डिमांड है, सप्लाई हो ही नहीं पा रही है गुड्स की, so price tends to rise. इतना ही लिखना है, प्राइस टेंड्स टू राइज, मतलब again they'll reach to the equilibrium when D equals to S. So when S is more than D, they'll reach to the equilibrium. When S is less than D, they'll reach to the equilibrium. So finally they have to they have to reach to the equilibrium. ये है Price Determination. कैसे समझाओगे, कैसे बताओगे? इस ग्राफ के थ्रू कि demand equals to supply is the only possible condition of equilibrium in the market, क्योंकि यहाँ पे डिमांड और सप्लाई मिक्स होती है। अब बात आती है इन सब चीजों की, जहां पे आ, हमें बनाने मल्टीपल ग्राफ, क्योंकि क्वेश्चंस आएंगे। तो क्वेश्चन किस पैटर्न में आते हैं? क्वेश्चन का सिंपल सा एक पैटर्न होता है, वो लोग एक सिंपल सा पैटर्न ऑफ क्वेश्चन पूछते हैं, एंड द पैटर्न इज कि वो एक कंडीशन देंगे तुम लोगों को कि what if the market is in equilibrium. हर बार एक ही कंडीशन होगी, कंडीशन में कोई डिफरेंस नहीं आता। The market is in equilibrium and demand increases. अभी मैं क्या बता रहा हूं, पहला सिर्फ डिमांड या सिर्फ सप्लाई में जब चेंज होता है, तो सोचो सिर्फ डिमांड या सिर्फ सप्लाई इंक्रीज या डिक्रीज होगी तो क्या डिफरेंस आएगा। ठीक है, मान लेते हैं this is the graph demand and supply का, ये है मार्केट डिमांड, ये है मार्केट सप्लाई। वो बोलता है सिर्फ डिमांड, अच्छा इक्विलिब्रियम यहाँ पे, वो बोलता है सिर्फ डिमांड इंक्रीज हुआ है, so demand curve will shift to the right, तो नया इक्विलिब्रियम यहाँ पे बन जाएगा। तो क्या असर आया? तो असर ये आया कि प्राइस बढ़ गया और क्वांटिटी भी बढ़ गई मार्केट। सो मार्केट में अब ज्यादा क्वांटिटी ऑफ गुड्स है, मार्केट में ज्यादा प्राइस। सेम सप्लाई बढ़ा तो भी इसका इंपैक्ट आएगा। बताने का मतलब कि जब सिर्फ डिमांड या सिर्फ सप्लाई चेंज होता है तो हम एक ही ग्राफ बनाते हैं, एक ग्राफ में काम चल जाता है और एक ग्राफ में कोई एक फीचर चेंज होगा। दूसरा, जब हम ये देखते हैं कि सेकंड वाला both demand and supply changes but proportion is given, मतलब वो ये बोलता है कि एक डिमांड बना है मार्केट में, एक सप्लाई बना हुआ है, और डिमांड भी इंक्रीज हुआ है, सप्लाई भी इंक्रीज हुआ है, या डिक्रीज या इंक्रीज डिक्रीज कुछ भी हो सकता है। और वो बोलता है डिमांड ज्यादा इंक्रीज हुआ है as compare to supply increase, तो सप्लाई भी इंक्रीज है। यहाँ पे बना था पहला इक्विलिब्रियम, वो बोल रहा है सप्लाई भी इंक्रीज हुआ है लेकिन सप्लाई थोड़ा कम इंक्रीज हुआ है, तो सप्लाई का जो इंक्रीज है that is comparatively lower than demand का इंक्रीज। तो नया इक्विलिब्रियम कहाँ बनेगा? जहाँ S1 और D1 इंटरसेक्ट करेंगे, न्यू कर्व्स। तो this is equilibrium 1, so this is equilibrium 2। तो ये नए इक्विलिब्रियम में क्या चेंज आया जो पुराने में नहीं था? तो पुराने इक्विलिब्रियम में यहाँ प्राइस और यहाँ डिमांड था, नए इक्विलिब्रियम में यहाँ प्राइस और यहाँ डिमांड। तो तुम क्या लिखोगे? Increase in price is more than increase in quantity. Price का इंक्रीज क्वांटिटी की इंक्रीज से ज्यादा हुआ है। This is the change, change we observed in. तो ये ऑब्जर्वेशन है, गेम टाइप का पूरा लॉजिक है कि कितने ग्राफ बनेंगे। अगेन क्योंकि यहाँ प्रपोर्शन इज सेट, बिल्कुल उन्होंने बता दिया है कि both demand and supply increases in given proportion. जब प्रपोर्शन गिवन हो, वो बता देगा इक्वल प्रपोर्शन, वो बता देगा demand increases supply decreases but same proportion, तो भी इकोनॉमी में एक ही ग्राफ बनेगा, ये बात याद रखना। तो यहाँ पे भी सिंगल ग्राफ, यहाँ पे भी single graph. Third, now third is 6 mark question. जो ये थर्ड वाला कॉन्सेप्ट है, ये पहली बात तो याद रखना, ये 6 नंबर का क्वेश्चन बन सकता है। क्यों, वो समझते हैं। यहाँ पे, अ, बोथ डिमांड एंड सप्लाई का प्रपोर्शन चेंज होने के चांस, देखो यहाँ पे वो अलग ही क्वेश्चन देगा, वो बोलेगा दोनों डिमांड और सप्लाई इंक्रीज हो रहा है but proportion is different, proportion is not given, ऐसे मान लो। सो नॉट गिवन प्रपोर्शन कैसे काम करता है ये देखो। क्वेश्चन इज, मैं क्वेश्चन समझाता हूं कि उसने लिखा demand increases and supply decreases ले लेते हैं। चलो, उसने ये नहीं बताया कौन सा कितना, ठीक है। तो अब मुझे नहीं पता कि डिमांड ज्यादा इंक्रीज हुआ है सप्लाई ज्यादा, तो मुझे कितने ग्राफ बनाने पड़ेंगे। आई हैव टू प्रिपेयर, uh, यहाँ पे 3 ग्राफ, ये लिख लो। 3 ग्राफ क्यों? क्योंकि मुझे 3 सिचुएशन मेरे सामने आ सकती है। वो 3 सिचुएशन कौन कौन सी, ये देख लेते हैं। द वेरी फर्स्ट सिचुएशन इज जहाँ मैंने डिमांड बनाया, जहाँ मैंने सप्लाई बनाया और मैंने इक्विलिब्रियम प्लॉट करा, मैंने Price Determination कर दिया प्लॉट। अब मुझे लग रहा है डिमांड इंक्रीज सप्लाई डिक्रीज हुआ है, ये तो क्लियर है। मैं पहले ले लेता हूँ कि डिमांड जो है वो ज्यादा इंक्रीज हुआ है और सप्लाई जो है वो कम डिक्रीज हुआ है। सप्लाई को डिक्रीज करते हैं तो लेफ्ट हैंड शिफ्ट होगा, सप्लाई कम डिक्रीज हुआ है। तो क्या इक्विलिब्रियम 2 में चेंजेस आया? ये चेंजेस आया।
कि प्राइस जो है वो बढ़ गया और क्वांटिटी जो है वो भी बढ़ गई। ठीक है, ये हुआ पहला चेंज, ये हुआ पहला ग्राफ। दूसरा क्या है? दूसरा अपन बनाते हैं जहां पे डिमांड कम इंक्रीज करेंगे और सप्लाई को ज्यादा डिक्रीज कर देंगे। So this is demand, this is supply, equilibrium. पहला इक्विलिब्रियम, डिमांड को थोड़ा सा इंक्रीज कर दो, देखिए डी वन, और सप्लाई को ज्यादा डिक्रीज कर दो, अच्छा खासा डिक्रीज कर दो कंपेयर टू डिमांड। तो क्या चेंज आया? This is the new equilibrium. So equilibrium में क्या आया? क्वांटिटी कम एंड प्राइस ज्यादा। This is P one, this is P two, this is Q one and this is Q two. तो क्यू टू कम हो गया और पी टू बढ़ गया, प्राइस इंक्रीज हो गया। तो this is the change we observe. Third situation, third situation क्या हो सकती है? देखो, एक बार हमने डिमांड को ज्यादा कर दिया, एक बार सप्लाई को ज्यादा कर दिया। तीसरे में क्या ऑप्शन बचा? तीसरे में तुम्हें दोनों को बराबर करना पड़ेगा। So third graph and third condition, simple बनाओ डिमांड, सिंपल बनाओ supply. This is the point of equilibrium. यहां पे सेट कर दो डिटर्मिनेशन प्राइस का। अब डिमांड को इंक्रीज करो और सप्लाई को डिक्रीज करो और दोनों का प्रोपोर्शन सेम रखा है तो क्या होगा? तो होगा ये कि क्वांटिटी सेम रहेगी और प्राइस जो है वो P1 से P2 पे इंक्रीज हो जाएगा। अब तीन सिचुएशन को ध्यान से देखो, तीन सिचुएशन बन गई। क्या सिचुएशन है? First, demand is more than supply, increase in demand is more than decrease in supply, ऐसे मानना। यहाँ पे supply is more than demand, मतलब decrease in supply is more than increase in demand. And third is both are equal, मतलब increase in demand is equal to decrease in supply. बस ये एरो याद रखना, एक क्योंकि इंक्रीज हुआ एक डिक्रीज हुआ है। तो ये बन गई तीसरी सिचुएशन जहां पे प्रपोर्शन जो है वो गिवन नहीं है। तो जब प्रपोर्शन गिवन नहीं होगा तो हम ऐसी ही सिचुएशन बना सकते हैं। Now special cases, special cases मतलब बहुत सिंपल है। स्पेशल केसेस यहाँ पे क्या होता है, तुम्हें जो डिमांड या सप्लाई है वो परफेक्ट वाले एग्जाम्पल में आ जाएंगे। Elasticity of demand, elasticity of supply जब जीरो होता है, सो इफ डिमांड की इलास्टिसिटी जीरो और सप्लाई चेंज होता है तो क्या होगा? तो सोचो डिमांड कर्व की इलास्टिसिटी जीरो है, मतलब demand curve would be a straight line curve, और वो बोल रहा है supply increases, so supply curve S one से इंक्रीज होके एस टू पे आ गया। तो क्या चेंज आया इक्विलिब्रियम में?
Equilibrium 1 and equilibrium 2, तो प्राइसेस इंक्रीजेस। सेकंड ग्राफ में अगर वो बोलता है कि डिमांड इज परफेक्टली इलास्टिक, जीरो नहीं है, इनफाइनाइट है, तो डिमांड कर्व परफेक्टली इलास्टिक ऐसे बन जाएगा। एक ही डिमांड कर्व बनाना है, this is the demand curve zero. यहाँ पे सप्लाई डिक्रीज करने के लिए बोलता है, मान लो एग्जांपल इंक्रीज भी बोल सकता है। So this is S one and this is S two. क्या चेंज आया? क्वांटिटी जो है पहले Q1 थी, फिर Q2 हो गई। यहाँ पे प्राइस पहले P1 थी, P2 हो गई। यहाँ प्राइस फॉल, यहाँ quantity fall. Special cases same तुम सप्लाई के लिए बना सकते हो, बट जब सप्लाई के लिए बनाओगे तो you have to keep, uh, demand वाला कर्व दिमाग में कि हम डिमांड कर्व बना रहे हैं which is downward sloping. So in case of supply, let's assume supply zero and we are decreasing demand. Demand कम होने का मतलब है लेफ्टवर्ड शिफ्ट होना या डाउनवर्ड शिफ्ट होना। So D2. So what is the change we observe? Price जो है वो P1 से P2 पे आ गई। In the second case, second वाले केस में मान लेते हैं सप्लाई इज इनफाइनाइट, डिमांड जो है वो वापस इंक्रीज हुआ है D1 D2। क्या चेंज आया? क्वांटिटी जो है वो Q1 से Q2 की तरफ मूव हो गई। तो ये जो ग्राफ मैंने अभी बताए, ये जो कंडीशंस मैंने अभी तुम लोगों के सामने बताई, वो कंडीशन ये कंडीशंस है। Only demand and supply changes, uh, both demand and supply changes in, uh, given proportion. जब proportion given हो तो एक ही ग्राफ बनेगा ये, और स्पेशल केसेस, स्पेशल केसेस में भी एक ही ग्राफ बनते हैं। यूजुअली स्पेशल केसेस नहीं पूछे जाते, मोर और लेस क्वेश्चन इससे आएगा या इससे आएगा, मोर और लेस। तो ये ही होता है डिमांड एंड सप्लाई वाला चैप्टर, सो Price Determination. दो चीजें इसमें बहुत इंपॉर्टेंट पढ़नी है। First is, uh, price determination, equilibrium होता कहाँ पे, एंड सेकंड इज कि जब डिमांड एंड सप्लाई चेंज होता है तो अब इसके बहुत सारे ग्राफ बन सकते हैं। हर ग्राफ को तुम देखोगे तो तुम्हें सिर्फ प्रैक्टिस करनी है क्या हो रहा है, और प्रैक्टिस से भी ज्यादा मैं इस चैप्टर को मानता हूं क्योंकि इसमें कुछ प्रैक्टिस रिक्वायर्ड नहीं है, तुम्हें अलर्ट होने की जरूरत है। हम बोल रहे हैं कि हमने डिमांड को इंक्रीज कर दिया, लेकिन मैं भी डिमांड को डिक्रीज कर गया। मैं बोल रहा हूं मैंने इंक्रीज करा, बट मैंने डिक्रीज कर दिया, तो क्या चेंजेस आते हैं? तो मेरा दिमाग कुछ और बोलता है, इल्यूजनरी माइंड कुछ और बोलता है। बस अलर्ट अगर हो इस चैप्टर में, trust me this going to be the easiest chapter, क्योंकि गेम है पूरा का पूरा, ठीक है। सो आई होप चीज समझ में आई होगी कंप्लीट होने के बाद सब कुछ। और this is the completion of micro economics, पूरा माइक्रो economics एक पार्ट में कंप्लीट हुआ है। सारे वीडियोस माइक्रो economics बार फिर से देखो तुम लोग। लास्ट चैप्टर है नो डाउट, पर सारे चैप्टर्स को जब एक साथ देखोगे तो लिंक होती जाएंगी चीजें, ठीक है। सो थैंक्स अ लॉट बच्चों, watching so carefully, listening so carefully. कोई भी डाउट होगा so Telegram channel is always the option for you, ask doubts over there. I am ready to answer all your doubts. Thank you, thank you बच्चों।